Hello NRI friends, welcome to SBNRI, the next generation NRI banking. मिरा नाम है मुहित और आज इस वीडियो में बात करेंगे about NRI returning to India और उनके return के साथ taxation के point of view से, उनके assets पर क्या के impact आते हैं, इन सब चीज़ों को हम discuss करेंगे और end में conclude करेंगे कि इन पर expert advice आपको चाहिए या नहीं. तो बेना किसी भी देरी के चलिए, वीडियो को start करते हैं. तो सबसे पहले हम कुछ points को consider करेंगे, जब एक NRI इंडिया वापस आता है. तो सबसे पहले जो change वो encounter करता है, वो है उसका residential status. इसमें R, N, O, R status की बहुत validity है, बहुत importance है, उसको समझना ज़रूरी है. साथी साथ आपके जो bank accounts होते हैं, उनमें changes होंगे, आपके real state investments अगर हैं, इंडिया में या abroad में भी, तो उन दोनों को tackle करना पड़ता है. Other asset classes में जो भी आपके investments हैं, उन पे भी खासा धान देना पड़ेगा. अगर आपने कुछ foreign assets hold किये हैं, आपके retirement accounts हैं, तो इन सब के basis पे आपका एक specific ITR form होगा, जो आपको भरना होगा, उस form को पहचानना, उसको apply करना, अपने returns को file करना, यह सारी चीज़ें बिलकुल अलग हो जाती हैं, जब आप transition करते हैं, तो इन cases में आपको एक expert advisory की कर सकते हैं, जो आपको end-to-end assist करेंगे, आपके banking investment, taxation और ऐसी कई चीज़ों को लेके जिन पर आपको doubt आ सकता है, कोई दिया सकती है, इसके साथी साथ आपको अभी SBNRI mobile app का premium access भी मिल रहा है, इससे पहले app launch हो, आप उसे use कर सकते हैं, उसके benefits को utilize कर सकते हैं, अगर आपको य expert chat window में लेगी, lower side right hand corner में, उसको use करके आप experts के साथ direct अपने queries exchange कर सकते हैं, या तो आप simply हमें mail कर सकते हैं, muhet at the rate sbnri.com पे, m-u-h-e-t at sbnri.com and thank you, that would be all for the video, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे like करें, share it with your friends and subscribe to the channel and आपको कोई भी doubt हो, query हो, अगर आप इंडिया वापस आनी की सोच रहे हो, तो आगे क्या-क्या करना है, किस तरह से planning करनी है, इसको लेके भी आप हमारे expert के साथ direct call पर आ सकते हैं, चीजों को plan out करें और अच्छे से जो आपका moving back to India का एक जो step है, उसे successfully complete करें, so thank you once again for being with me throughout the video, I hope to see you in my next one, till then take care.